बारतिय जनता पार्टी के पूरु प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने आज टोंक के देवली उनियारा में भाजपा प्रत्याशी राजेंद्र गुर्जर के समर्थन में चुनाव प्रचार किया। इस दोरान उन्होंने कॉंग्रिस पर हमला बोलते हुए कहा कि कॉंग्रिस के लिए धारा 370 राजनीती का विशय है जबकि हमारे लिए यह अस्मिता का सवाल है। बीजेपी के लोग तारीक नहीं बताएंगे। हमने तारीक भी बताई और मंदिर बना कर भी बताया। एक पत्ता नहीं हिला। लोग कहते थे देश में गरहयू दोगा। सभी पंत और विरादरियों ने राम मंदिर के बढ़ने के निरने का स्वागत किया। इस देश में सुक्षान्ती की स्थापना हुई, रोजगार के अवसर बड़े, इसलिए मंदिर कोई हिंदू-मुस्लिम मुद्दा नहीं था, मंदिर करोडो हिंदूओं के लिए आस्था का प्रशन था, वो पूरा हुआ, राम जहां पैदा हुए, उनकी सरजमी पर उनका रहया जाता है, तो 370 के खात्मे के कारण है, और इसलिए 370 उन लोगों के लिए, वोट बेंक की राजनिती का हिस्सा हो सकता है, हमारे लिए अमारे एजअडे की परतिबद्द आती, तिरंगे की प्रतिबता थी समिधान की प्रतिबता थी इसलिए वो कुछ भी कहेंगे लेकिन सत्यता यही कि 370 अब समिधान से गायब है और वो गायब ही रहेगी